बरसात में सभी पौधे बहुत अच्छे हो रहे हैं और अब तो इतनी बारिश हो रही है कि अनूब गया है, बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है। हफ्ते भर से बारिश बंद होने का नाम ही नहीं ले रही है। किसी पौधों में पानी नहीं डालने की ज़रूरत है और सभी पौधे हरे भरे हैं। ये छोटा सा गमला टूट गया है, बंदर ने गिरा दिया था तो अब इस पौधे को छोटा ही है लेकिन रिपोर्टिंग करनी पड़ेगी, पौधा अच्छा है। तो इस तरह से इस पौधे को टूट गया तो छोटा पौधा है तो पूरी मिट्टी के साथ ही उठा लेंगे, जैसा कि उठाया है। तो इस तरह से आप अपने पौधे को पूरी मिट्टी के साथ उठा लें और नए गमले में रिपोर्ट कर लें। तो ये टोकरी मैंने ले ली है छोटी सी, अब इस पे इसमें रखूँगी मैं, लगाऊँगी। तो इसको ऐसे ही मिट्टी के साथ रख दें, बिल्कुल जैसा कि आप देख रहे हैं, बिल्कुल ऐसे ही मिट्टी के साथ रख दें। ये पौधा आसानी से ग्रो हो जाएगा। बारिश का मौसम है तो कोई दिक्कत नहीं होगी। देख सकते हैं इसको ऐसे रख के और किनारे से चारों ओर मिट्टी डाल दें। तो सभी पौधे लगाए होंगे गुड़हल के और कनेर के, लेकिन एक ये अलग ही पौधा है, funny paudha है, बहुत ही funny paudha है। इससे बच्चे भी खेलते हैं, बड़े भी खेलते हैं, बड़ा अच्छा लगता है। तो ये छोटे छोटे पौधे आप देख रहे हैं, Chuyi muyi ka paudha है, इसे not touch me भी बोलते हैं। Not touch me का पौधा, इसको टच करते ही अपनी पत्तियों को अपने आप में सिकोड़ लेता है, ऐसे सिकोड़ लेता है ऐसे सो गया हो। तो आप देख सकते हैं कितना हरा भरा अच्छा है और घना पौधा है। लेकिन आप पत्ती इसकी जैसे टच करेंगे बिल्कुल ही अपने आप में सिकुड़ जाएगा। इस तरह से हाथ लगाते ही देखिए, Chuyi muyi का funny paudha not touch me, देखिए कैसे न, ये कहता है मुझे मत छुओ, मुझे टच मत करो, बिल्कुल सिमट।